प्रथम विश्व युद्ध क्यों हुआ था? जाने कारण और भारतीय सैनिकों की भूमिका। इस युद्ध में 10 लाख भारतीय सैनिकों ने लिया था हिस्सा। प्रथम विश्व युद्ध में पिचासी लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ इकतीस लोगों की हुई थी मौत। करीब चार साल तक चला था प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध यूरोप में होने वाला यह एक वैश्विक युद्ध था, जो 28 जुलाई 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चला था। इसे सभी युद्धों को समाप्त करने वाला युद्ध भी कहा जाता है। यह इतिहास में सबसे घातक संघर्षों में से एक था, जिसमें करोड़ों लोगों की मौत हुई। जबकि युद्ध के बाद 1918 में फैला स्पेनिश फ्लू महामारी दुनिया भर में 1.7 से 10 करोड़ लोगों की मौत का कारण बना। इस युद्ध में करीब 10 लाख भारतीय सेना, जिसे ब्रिटिश भारतीय सेना कहा जाता था, उसने भी भाग लिया था। इनमें से बासठ हजार सैनिक मारे गए थे और अन्य सड़सठ हजार घायल हो गए थे। युद्ध के दौरान कुल मिलाकर चौहत्तर हजार एक सौ सतासी भारतीय सैनिकों की मौत हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय सेना ने जर्मन पूर्वी अफ्रीका और पश्चिमी मोर्चे पर जर्मन साम्राज्य के विरुद्ध युद्ध किया। इस युद्ध में खुदादाद खान विक्टोरिया क्रॉस से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बने। प्रथम विश्व युद्ध के कारण 28 जून 1914 को बोस्निया के सर्ब युगोस्लाव राष्ट्रवादी गैवरिलो प्रिंसिप ने साराजेवो में ऑस्ट्रो हंगेरियन वारिस आर्चड्यूक फ्रांज फर्डिनेंड की हत्या कर दी, जिसके बाद ऑस्ट्रिया हंगरी ने सर्बिया पर युद्ध की घोषणा की। युद्ध में भाग लेने वाली केंद्रीय शक्तियों में ऑस्ट्रिया हंगरी, बल्गेरिया, जर्मनी और तुर्क साम्राज्य, अब तुर्की, शामिल थे। वहीं मित्र देशों की शक्तियों में Belgium, France, Great Britain, Greece, Italy, Montenegro, पुर्तगाल, रोमानिया, रूस, सर्बिया और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल थे। संयुक्त राज्य अमेरिका ने तटस्थता की घोषणा की जब तक कि जर्मन पनडुब्बी ने अमेरिकी वाणिज्यिक शिपिंग को डुबा नहीं दी।